ऐलनाबाद उपचुनाव को लेकर इन दिनों सियासत गरमाई हुई है। किसान नेता राकेश टिकैत की तरफ से अप्रत्यक्ष रूप से अभय सिंह chautala को समर्थन देने के बाद से लगातार राजनीति गरमा गई है। एक ओर जहां मामले को लेकर अब बीजेपी ने संयुक्त किसान मोर्चा पर सवाल खड़े किए, तो वहीं संयुक्त किसान मोर्चा में भी दरार दिखाई देती है। टिकैत के बयान के बाद बीजेपी नेता और सीएम के पूर्व मीडिया सलाहकार राजीव जैन ने कहा कि किसान आंदोलन को किसान नहीं बल्कि राजनीतिक और विरोधी पार्टियां चला रही हैं। ये आंदोलन सारा सरकार के विरोध में है। इससे पहले जितने भी चुनाव हुए हैं उसमें किसानों द्वारा सिर्फ और सिर्फ बीजेपी और जजपा का विरोध किया गया। कभी आंदोलन में कांग्रेस के लोग जाकर राजनीतिक रोटियां सेक रही हैं। राकेश टिकैत द्वारा अभय chautala को समर्थन की अपील यही इशारा करती है।
आंदोलन चला है और ये बातें खुलकर सामने आ चुकी हैं कि ये केवल और केवल जो है राजनीतिक शह पे आंदोलन चलाया रहा है और सरकार का विरोध करने के नाम पर विरोध किया जा रहा है। बार बार किसान नेताओं से ये पूछा गया कि इन कृषि कानूनों में कौन सी धारा गलत है, कौन सा प्रावधान गलत है, क्या इसमें काला है, लेकिन आज तक जो है वो ये नहीं बता पाए। और जिस तरह से बार बार जो है चाहे बंगाल के चुनाव में जाकर जो है इन्होंने भारतीय जनता पार्टी का विरोध किया और भी चुनाव में, और अभी जो है हरियाणा प्रदेश के अंदर जिस तरह से ऐलनाबाद का चुनाव चल रहा है उसमें खुलेआम जाकर राकेश टिकैत ने मंच के माध्यम से अप्रत्यक्ष तौर पर जो है वहाँ पर इनेलो के उम्मीदवार अभय chautala का समर्थन किया और उससे जो है सारी बातें खुलकर सामने आ चुकी है। ये आंदोलन केवल और केवल राजनीतिक है, किसानों के नाम पर।
वहीं मामले को बढ़ता देख संयुक्त किसान मोर्चा ने भी अपनी सफाई दी। संयुक्त किसान मोर्चा के वरिष्ठ सदस्य बलवीर राज्यपाल ने कहा कि संयुक्त किसान मोर्चा ने कभी किसी दल की वकालत नहीं की, न ही किसी दल को समर्थन दिया है। उन्होंने कहा कि ऐलनाबाद की जनता अपने विवेक से काम ले, अगर कोई किसी तरह की गलतफहमी फैला रहा है तो उस पर ध्यान न दे।
ऐलनाबाद के हरियाणा के वोटर्स को निवेदन है कि संयुक्त किसान मोर्चा ने किसी पार्टी को सपोर्ट करने का फैसला नहीं किया। हमने सिर्फ भारतीय जनता पार्टी jjp का विरोध का फैसला किया हुआ है। इसलिए अपना वोट बीजेपी और jjp के उम्मीदवार उम्मीदवार के बगैर जिसको आप अपना जी चाहे उसको वोट आप कर सकते हैं। आपको अगर कोई गलत गलतफहमी फैला रहा है तो इस बात का ध्यान रखें, बीजेपी और जेजी jjp का ही विरोध करना है, बाकी किसी पार्टी के कैंडिडेट को वोट दो, आप खुले हैं। धन्यवाद।
बहरहाल राकेश टिकैत के बयान के बाद सियासत गर्मा गई है। संयुक्त किसान मोर्चे में भी दरार जग जाहिर है। एक नेता अप्रत्यक्ष रूप से जहां समर्थन देने की बात कर रही हैं, वहीं दूसरे किसी भी दल को समर्थन न देने की बात की जा रही है। ऐसे में अब देखने वाली बात होगी कि ऐलनाबाद की जंग किस ओर करवट लेती है। टोटल न्यूज के लिए सोनीपत से कविता शर्मा की रिपोर्ट।